Hello friends, welcome back to my channel. Let's learn everyone. In today's English speaking practice, we will discuss daily use English sentences. I hope these sentences will be useful to you. If you want to learn to speak English, please subscribe my channel. If you haven't subscribed, like and share my videos. Let's start practice. अब मैं एक कदम भी और नहीं चल सकती. I can't walk even a single step now. मुझसे गलती हो गई. I made a mistake. मुझसे गलती हो गई. मुझसे बहुत भारी भूल हो गई. I did a grave mistake. मुझसे बहुत भारी भूल हो गई. वै अती भावुक इंसान है. He is a mushy person. वह अती भावुक इंसान है तुमने जो भी कहा अब तक मेरे कुछ भी पल्ले नहीं पड़ा तुमने जो कुछ भी कहा मेरे पल्ले अब तक कुछ भी नहीं पड़ा तुमने जो भी कहा वो मेरे पल्ले नहीं पड़ा कुछ भी वह छुपा रुस्तम है तुमने मेरा महत्व कभी भी नहीं समझा तुमने मेरा महत्व कभी भी नहीं समझा स्कूल से सीधे घर आना स्कूल से सीधे घर आना Next sentence is मुझे लगता है कि वह भरोसी के लायक नहीं है I think he is not trustworthy I think he is not trustworthy मुझे लगता है कि वह भरोसी के लायक नहीं है I think he is not trustworthy Another sentence अच्छा होता मैं वहाँ चला जाता I would have been better if I had gone there अच्छा होता मैं वहाँ चला जाता It would have been better if I had gone there अच्छा होता मैं वहाँ चला जाता It would have been better if I had gone there वह बहुत ही भुलककर है He is very forgetful वह बहुत ही भुलककर है उसकी जितनी तारीफ की जाए कम है No words are enough to compliment him वह मूफ लाए हुए है She is pulling a long face She is pulling a long face मैं मूफ लाए हुए है She is pulling a long face मैं तुम्हें यही तो समझा रही थी That's what I was making you understand मैं तुम्हें यही तो समझा रही थी गबराहट के मारे मेरे जान निकल रही है गवराहट के मारे मेरी जान निकल रही है बिना मतलब की बात मत करो तुम फालतु में ही नाराज हो रहे हो तुम फालतु में ही नाराज हो रहे हो मुझे पता है क्या करना है मैं बच्चा नहीं हूँ कल का दिन उसके लिए बहुत ही मन्हूस था कल का दिन उसके लिए बहुत ही मन्हूस था आप इस वीडियो इस उस्फुल तो यू